जय हिंद दोस्तों, चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा है the sum of the numerator and denominator of a positive fraction is 11, यानी एग्जामिनर ने कहा है न्यूमरेटर और denominator का जो सम है वो कितना है आपका 11 है। If 2 is add to the both numerator and denominator the fraction is increase by 1/24, तो फ्रैक्शन जो है बढ़कर कितना हो जाता है 1/24 आता है। The difference of numerator and denominator of the fraction is, यानी न्यूमरेटर और denominator का जो फ्रैक्शन है वो, वो उसका जो डिफरेंस है वो क्या है। बट इसमें देखिए न्यूमरेटर को क्या बोलते हैं हम लोग, अंश बोलते हैं, और denominator क्या बोलते हैं हम लोग, हर बोलते हैं। बट एग्जामिनर ने इसमें ये नहीं बताया कि जो न्यूमरेटर है वो मेरा बड़ा है या छोटा है, यानी अंश मेरा बड़ा है हर से या छोटा है, ये मुझे नहीं बताया, क्योंकि हम इसमें एक लॉजिक यूज़ करेंगे, कैलकुलेशन करेंगे तो काफ़ी लंबा जाएगा एक्स से, तो हम एक लॉजिक यूज़ करेंगे। मैं मान लेता हूँ कि denominator जो मेरे पास है वो मेरे पास में ए है और numerator जो है मेरे पास में बी है, या फिर आप मान लीजिए कि numerator जो है मेरे पास में वो ए है और denominator मेरे पास बी है। तो देखिए अगर मेरे पास में ए प्लस का बी अगर मैं करूं, यानी numerator denominator दोनों को प्लस करूं, तो प्लस करके मेरे पास कितना आएगा आपका, ये 11 आ रहा है। क्या आ रहा है इसका आपका 11 आ रहा है। अब ये 11 आ रहा है तो एग्जामिनर ने क्या कहा कि जो मेरे पास numerator है, numerator है उसमें क्या कर रहा है, ये 2 प्लस करने के लिए बोल रहा है और denominator 2 प्लस करने के लिए बोल रहा है। तो numerator मेरे पास में b है, b प्लस का 2 मैं यहाँ करूँ, अपॉन में a प्लस का मैं 2 करूँ, और इसमें से b by two, b, sorry, b by a अगर मैं माइनस करूँ तो ये बराबर आना चाहिए 1/24 के बराबर आना चाहिए, ये आना चाहिए। तो या तो मैं अब ऑप्शन की हेल्प लूं, क्योंकि इसमें क्या दे रखा है, a माइनस का b दे रखा है या b माइनस का a, मुझे ये वैल्यू दे रखी है, क्योंकि दोनों का डिफरेंस दे रखा है, मुझे ये नहीं पता कि कौन सा नंबर बड़ा है कौन सा छोटा है। तो अब जरा देखिए यहाँ पर, जरा मैं एक एज्यूम कर लेता हूँ वैल्यू, क्योंकि यहाँ पे 11 है और 11 के दो फैक्टर बड़े प्यारे होते हैं कि हो सकता है कि ए मेरे पास में 6 हो और बी मेरे पास 5 हो, हो सकता है बी मेरे पास में कितना हो आपका, बी मेरे पास आपका 6 हो और ए मेरे पास 5 हो, मुझे नहीं पता, या अदर भी हो सकता है। बट मैं पहले इन्हीं वैल्यू को चेक करूंगा, रखा रखिए, अगर 1/24 बनेगा तो उन दोनों का डिफरेंस करके ही मेरा आंसर आना चाहिए। तो चलिए चेक करते हैं। अगर मैं यहाँ पर b की वैल्यू क्या रखूँ आपकी 5 रखूँ, तो 5 प्लस का 2, यानी कि 5 रखूँ तो 5 प्लस का 2 7 हो जाएगा, अपॉन में a की वैल्यू 6 रखूँ तो 6 और 2 8 हो जाएगा, माइनस का। फिर मैंने b की वैल्यू यहाँ रखी 5 रखी और a की वैल्यू कितनी रखी मेरे पास में आपका 6 रखी, इन दोनों का डिफरेंस जो होना चाहिए 124 के बराबर होना चाहिए। अब देखिए जरा ये एलसीएम लेने पे क्या 24 बनेगा? बिल्कुल बनेगा। अगर मैं सीधा सीधा इसको 3 से मल्टीप्लाई करूँ तो 24 बनेगा, तो 3 से ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना बन जाएगा 21 ऊपर।
इसको चार से मल्टीप्लाई करो तो ट्वेंटी फोर बनेगा, इसको चार से मल्टीप्लाई करो तो ट्वेंटी फोर बनेगा, तो ये ट्वेंटी, सॉरी, ट्वेंटी बनेगा, तो ट्वेंटी अपॉन में एलसीएम ट्वेंटी फोर था, तो इसका मतलब वन बाई ट्वेंटी फोर आ रहा है। यानी कि इसमें न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर दोनों की वैल्यू मुझे पता लगी कितनी है, सिक्स और फाइव, दोनों का डिफरेंस किया तो वन आएगा, यानी कि ऑप्शन जो सी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।